फ्रेंड्स हवा हमारे चारो तरफ उपस्तित होता है और हमेशा मूव करते रहता है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पत्तिया हिल रही है आखिर यह हवा एक जगा से दूसरे जगा कैसे मूव करती है आज हम लोग एक सेट अप करेंगे और फिर देखेंगे हवा एक ज यहां से और यहां से काट जी रहा हूं मैं इसके लिए सिंपली एक ले ले रहा हूं कॉपर वायर और इसको मैं इलेक्टरिक करेंट दे करके गर्म कर दूंगा इससे यह ट्यू लाइट कट जाएगा कि इसको कि इसको अब इसको साफ करते हैं सेफली गलास साफ हो चुका है अब मैं ले ले रहा हूं दो बकेट और इसको फिक्स कर दे रहा हूं ऐसे अब हमारा सेट अप पूरा तरा से रेडी हो चुका है इसमें मैं रख दिया हूं बर्फ और इसमें लगा दिया हूं रूम हीटर जिख सकते हैं इसमें हवा अधेन सोगा यानि सीखोड़ा इसमें और इसमें हवा फ्यजा लेगा सब्सक्रेस को घरम ते छे क्रति हैंट फिर ठंडा होने पर कैसे सिकूर जानती है इसके लिए मैं सब से पहले बलून में हवा भर दे रहा हूँ कर रहा हो देखिए मैं जब इसको ठंडा कर रहा हूं तो कैसे यह सिकूर रहा है देख सकते हैं इस बलून में का हवा अब अब थंडा होके सिकूर चुका है अब मैं जैसे ही इसको बाहर रखूंगा हवा गर्म होने लगेगा और ये बलून फिर से फूलने लगेगा देखते हैं इसको देख सकते हैं ये गर्म होने के बाद कैसे फैल रहा है ये फिर से अपने ओरीजनल सेफ में आ गया है लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन इसमें हवा शिकूर रही है और इसमें हवा फैल रही है चलिए इसको देखने के लिए मैं अगरबत्ती का यूज कर रहा हूँ क्याओकि हम लोग धूआ को देख सकते हैं इस ठंडा वाले में मैं अगरबत्ती ले जाए रहा हूँ और इसका धूआ देखिए वो मूब कर रहा है एड्स रीली ओसम थंडा वाले bucket में हावा सिकूड रही है और गर्म वाले bucket में हावा फैल रही है इसलिए थंडा वाले bucket से गर्म वाले bucket की ओर हावा बहने लग रही है अगर मैं इस अगरबत्ती को घर्म वाले साइड में ले जा रहा हूं तो यह थंडा वाले साइड में मूव नहीं कर रहा है इवन मैं इस अगरबत्ती को इस ट्यूब में भी लगा दे रहा हूं फिर भी यह थंडा और नहीं जा रहा है और मैं जैसे ही इस अगर बत्ती को थंडा की और रख रहा हूं तो यह गर्म की और मूव करने लग रहा है इस बकेट का तो हालत खराब हो गया है तो चलिए मैं इसको अलग रख दे रहा हूं और देख सकते हैं अभी भी इसमें से स्मोक निकल रहा है थंडा की और से गर्म की इस घर्म की वरिट जा पारा है एक कि इसको और ज़्यादा वीजीवल देखने के लिए कैसे मूओ कर रहा है थंडा वाले बकेट में लिक्विड नाइट्रोजन, डाल दे रहा हूं और इदर तो गर्म है तो फिर देखते हैं कैसे दिखाइदे रहा है किरूख हाओ इस इससे देख सकता है है म로 कैसे मुव कर रहा है ऑसल्ध जब धर्ति सूरी के प्रकास से गर्म होग जाती है तब उसके ऊपर का भी हावा गर्म हो जाती है है ऐसा कि हम लोग जानते हैं जब हवा गर्म हो जाती है तो फैलने लगती है और हलका भी हो जाती है इससे की उपर की और उठने लगती है जब हवा ठंडी हो जाती है तो ज्यादा डेंस हो जाती है भारी हो जाती है नीचे की और दबने लगती है फ्रेंस ठीक इसी तरह करने लगता है तब हावा उससे भी चलता है तो फ्रेंश आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब करके बेले कंदवा दिजिए इसी तरह के साइंस वीडियो आते रहे भग, thank you